नमस्कार, आप देख रहे हैं AstroSage TV और मैं हूं आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक। जी हां, हम आज बात करेंगे सितंबर 2017 के मासिक राशिफल की। लेकिन हम आगे बढ़ें उससे पहले यदि अभी तक भी आपने हमारे YouTube channel AstroSage TV को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी कीजिए और इस पूरी वीडियो को देखने के बाद आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आइए जानते हैं मकर राशि का मासिक राशिफल। इस माह शनि आपके एकादश भाव से गोचर करेंगे, जिसके परिणाम स्वरूप आपको कम मेहनत से ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा। आय के एक से अधिक स्रोत प्राप्त होंगे। साथ ही आपकी कार्यक्षमता काफ़ी अच्छी रहेगी। विदेशी स्रोतों से धन लाभ होना भी संभावित है। गुरु के नवम भाव में गोचर करने के कारण आपकी आध्यात्मिकता में वृद्धि होगी। धार्मिक यात्राएं होने की संभावनाएं भी नजर आ रही हैं। भाई बहन व मित्रों से संबंध काफ़ी अच्छे रह सकते हैं। संतान को पढ़ाई लिखाई में भी सफलता मिलेगी। राहु का सप्तम भाव से गोचर होना जीवन साथी राहु का सप्तम भाव से होने वाला गोचर जीवन साथी को स्वास्थ्य की समस्याएं दे सकता है। बिजनेस में सोच समझकर निवेश करना ही ठीक रहेगा। आपके अपनी सेहत के प्रति सावधानी भी आवश्यक होगी। केतु का प्रथम भाव में गोचर स्वास्थ्य के लिहाज से शुभ नहीं है। ज़्यादा कार्य करने से आपको मानसिक तनाव व चिड़चिड़ापन होने की भी संभावना है। भौतिक वस्तुओं के प्रति विरक्ति होना भी संभव है। आपकी आध्यात्मिक गतिविधियां तेज होने की उम्मीद है। मानसिक राहत पाने के लिए आप कोई आध्यात्मिक यात्रा पर भी निकल सकते हैं। सूर्य का अष्टम भाव में गोचर पारिवारिक जीवन के लिए शुभ संकेत नहीं है। परिवार में विवाद या किसी का स्वास्थ्य खराब रह सकता है। आपको भी स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं घेर सकती हैं। अब आइए बात करते हैं आपके पारिवारिक जीवन की। घरेलू जीवन के लिए समय मिला-जुला हो सकता है। इस माह आपके खर्चों में अधिकता रहने की संभावना है। किसी पारिवारिक सदस्य का स्वास्थ्य खराब रहने से अचानक धन का व्यय भी संभव है। नौकरी या बिजनेस के चलते आपके निवास स्थान में परिवर्तन हो सकता है। संतान को शिक्षा के क्षेत्र में जबरदस्त सफलता मिलने के आसार नजर आते हैं। भाई बहनों व मित्रों से आपको सहयोग मिलता रहेगा। इस समय आपके उनसे संबंध भी काफ़ी मधुर बने रहेंगे। किसी मित्र की सलाह कार्य क्षेत्र में आपको सफलता दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। माता पिता का स्वास्थ्य इस अवधि में काफ़ी अच्छा रहेगा और जीवन के प्रति उनका नज़रिया पहले से और सुदृढ़ होगा। परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा पर भी आप जा सकते हैं। गुरु के नवम भाव में गोचर करने के कारण आपकी धार्मिक संस्थानों से जुड़ने की संभावनाएं भी रहेंगी। अगर आप अपने पुराने घर को बेचने का मन बना रहे हैं तो वह इस दौरान बिक सकता है। आइए दृष्टि डालते हैं आपके आर्थिक जीवन पर। आर्थिक तौर पर यह माह आपके लिए सावधानी रखने वाला होगा। शनि की एकादश भाव में गोचर स्थिति आपको धन लाभ करा सकती है। नौकरी में भी आपको बड़ी सफलता मिलने के संकेत हैं। प्रमोशन या उच्च पद की प्राप्ति होने से आपको आर्थिक मदद मिल सकती है।
शेयर बाजार, लॉटरी आदि में पैसा लगाना घाटे का सौदा हो सकता है। लंबी दूरी की यात्राएं आपको धन लाभ कराएंगी। पिता से भी आपको आर्थिक सहयोग मिलने के आसार हैं। अगर आप किसी धार्मिक संस्थान या आध्यात्मिक क्रियाकलाप से जुड़े हैं तो इस दौरान अच्छा खासा पैसा आप कमा पाएंगे। शिक्षण, धार्मिक वस्तुओं का क्रय विक्रय, वस्त्रों से जुड़ा कार्य, रंगमंच, सिनेमा, कला, संगीत, नाटक, वाहन, विदेशी व महंगी एंटीक वस्तुओं आदि से अगर इनका अर्थात आपका कार्यक्षेत्र जुड़ा है तो आपको ज़बरदस्त पैसा कमाने का मौका मिल सकता है। आइए बात करें आपके प्रेम व वैवाहिक जीवन की। दाम्पत्य जीवन के लिहाज से समय मिला-जुला रह सकता है। सप्तम भाव का राहु वैवाहिक संबंधों में कटुता लाने का कार्य कर सकता है। इस माह जीवन साथी का स्वास्थ्य भी प्रभावित हो सकता है। संबंधों में मधुरता बनाए रखने के लिए आपके लिए आवश्यक है कि आप अपने पार्टनर की भावनाओं का आदर करें व बेवजह उनके साथ उलझने से बचें और तो और साथ ही साथ उन पर किसी भी प्रकार का शक करने से बचें। हालांकि आपके वैवाहिक जीवन में रोमांस आदि बना रहेगा। कुछ समस्याओं के साथ भी आप अपने वैवाहिक जीवन का आनंद लेंगे। इस अवधि में आप उनके साथ किसी लंबी यात्रा पर भी जा सकते हैं। ये यात्रा आपके लिए एक बेहतरीन यादगार बन सकती है। प्रेम जीवन के मामले में भी यह समय काफ़ी आनंददायक रहेगा। प्रेमी से मुलाकातों के दौर एक के बाद एक लगे रह सकते हैं। किसी महंगे उपहार की आशा भी आप उनसे रख सकते हैं। तन्हा लोगों का जीवन प्रेम से सराबोर होने की संभावना रहेगी। अब आइए दृष्टि डालते हैं आपके स्वास्थ्य पर। सेहत के लिहाज से समय आपके लिए समस्या कारक हो सकता है। सूर्य, मंगल और बुध का अष्टम गोचर चोट आदि लगने की संभावना को व्यक्त कर रहा है। साथ ही आपको किसी अन्य प्रकार की शारीरिक समस्या से भी पीड़ित कर सकता है। इस अवधि में वाहन आदि का सतर्कता से प्रयोग करना आपके लिए आवश्यक होगा। बेहतर तो यही होगा कि इस अवधि में आप वाहन का प्रयोग कम से कम करें अथवा बिल्कुल ना करें। इसके अलावा स्वास्थ्य संबंधित अन्य समस्याएं भी आपको परेशान कर सकती हैं। मानसिक शांति प्राप्त करने के लिए आप अपनी आध्यात्मिक गतिविधियों को बढ़ा सकते हैं। साथ ही किसी शांतिदायक स्थल की सैर या यात्रा एक कारगर उपाय है। किसी से विवाद ना करें, अन्यथा आपको आघात पहुंच सकता है। उपाय के रूप में कुसंगति का त्याग व जरूरतमंदों की सेवा करना आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। इस माह की शुभ तारीखें आपके लिए होंगी चार, आठ, तेरह, सत्रह, उन्नीस और बाईस तारीख। तो ये था मासिक राशिफल मास सितंबर 2017 के लिए। हमारे इसी तरह के अन्य वीडियोस देखने के लिए, हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए AstroSage TV को, जो हमारा यूट्यूब चैनल है। साथ ही अपने जीवन से जुड़ी किसी भी समस्या का हल पाने के लिए डाउनलोड कीजिए AstroSage कुंडली ऐप को। पुनः आप सभी को आपके अपने एस्ट्रो गुरु मृगांक का प्यार भरा नमस्कार।